नमस्कर दोस्तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि किस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने मोबाइल में से फोटो होते हैं उसको पॉलेज फोटो में कनवर्ट कर सकते हो और इसके लिए कोई भी एप्लिकेशन को आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है यह फीचर आपके मोबाइल में पहले से ही होता है तो आईए जान लेते हैं कैसे करते हैं मेरा नाम है सचीन और आप देख रहें अंडबेशप्राइड.com फोटो को कॉलेज में कनवर्ट करना लिए सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा आपके गैलरी में जानी के बाद जो भी पोटो आप गॉलेज में करना चाहते हो उसको ऑपको सेलेक करना ए example के लिए फोटो में college में convert करना चाहता हूं तो उसे मैं select करूंगा select करने के बाद नीचे के option होता है creativity, creativity पे click करना है और यहाँ पे देख सकते हो college करके option है उस पे click करना है यहाँ पे minimum six photos होनी चाहिए तो यहाँ पे मैं यहाँ पे कर देता हूँ और creativity पे click करता हूँ click करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो भी आप photos में convert करना चाहते हो यहाँ पे बहुत सारी poster मिल जाते है poster के बाद यहाँ पे जो भी poster आपको पसंद आता है यहाँ पे layout भी बहुत सारे है aspect ratio change कर सकते हो margin change कर सकते हो यहाँ पे film role भी है यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे आपको film role भी मिल जाते है जो भी film role आपको पसंद आता है उसको आपको select करना है select करने के बाद आप यहाँ पे निची की तरब save का option मिल जाता है save पे click करना है सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो आपका जो फोटोस थे अभी वह कॉलेज में कनवर्ट हो चुके है तो कुछ इस तरह से आप बड़ी आसानी से फोटोस को कॉलेज में कनवर्ट कर सकते हो तो मुझे उम्मिद है चोटी से जान करें आपको पसंद आए होगी अगर पसंद आए तो लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं ऐसे यह ना इंटरस्टिंग जान करें के साथ तब तक लिए धन्यवाद आपका दिन चूग रहे